इसमें में एक चीज बहुत आने लगी है, सल्फियोरिक एसेट के यूज़िस, चाहे थियोरिटे का लो, चाहे MCQ में आओ, अच्छा, किंग ओफ कमबॉर्ण भी इसले कहते हैं, कि सबसे जादा यूज़िस इसकी, डारीज बनाने में यूज़िस होता है, डिटर्जिन बनाने में, एक्स्प्लोजिव बनाने में, पेंड बनाने में, पिगमेंड बनाने में, ऐलम यानि फिटिकरी बनाने में, और खांगा यूज़िस होता है, एथर में, एथाइनीन में, लादर टैने, फर्टिलाइजर, आर्टिफिशल फाइबर, रियोन, प्लास्टेक, प्रोडक्शन ऑफ SCL, प्रोडक्शन ऑफ HM, पिकलिंग ऑफ स्टीव, तो यह सारे के सारे यूज़िस, इतने सारे यूज़िस किसके हैं सल्फियूरिक एसट के, सेकेडर के सबसे तो याद होनी चाहिए, एक बार इन्होंन हैं सारे यूज़िस दे के पूछाता है कि इसके यूज़िस हैं, तो वही सल्फियूरिक एसट के यूज़िस हैं, इसके लिए आप वह खास यूज़िस दे दक हैं जो सल्फियूरिक एसट के ही हैं, जैसे के प्रोडक्शन ऑफ SCL और HF हो गया, पिकलिंग ऑफ स्टील हो हो गया, रेओन और प्लास्टिक हो गया, एक्स्प्लोजिव हो गया, तो यह सारे के सारे यूज़िस हैं, और विट्रॉल भी कहते हैं, सुल्फियूरिक एसट को किंग ऑफ कंपाउंड भी कहते हैं, मेल्टिंग पॉइंट होता है 10.5 और बोइलिंग पॉइंट होता है 290 डिग्री सेंटिग्रेट, बोइलिंग पॉइंट हाई क्यों होता है, क्योंकि हिड्रोजन बॉड्निंग होती है, याद रहे हैं, जिसने भी हिड्रोजन बॉड्निंग होगी, इसकी विस्कॉसिटी भी जाधा होगी, सर्फेस टेंशन भी जाधा होगा, और बोइलिंग झाल झाल